हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सुरभि सोलंकी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डॉक्टर सुरभि की प्रेगनेंसी टिप्स। पिछले वीडियो में हमने जाना कि प्रेगनेंसी का पहला महीना कैसा होता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रेगनेंसी के दूसरे महीने के बारे में। प्रेगनेंसी के दूसरे महीने में आपके बेबी के अंदर क्या-क्या चेंजेस आते हैं, आपकी बॉडी में क्या सिम्टम्स आते हैं और क्या-क्या फिजिकल चेंजेस आपकी बॉडी में होते हैं, प्रेगनेंसी के दूसरे महीने में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये सारी बातें डिटेल में आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। प्रेगनेंसी के दूसरे महीने में आपके बेबी के जो सारे मेजर ऑर्गन्स होते हैं वो फॉर्म होना स्टार्ट हो जाते हैं। आपका बेबी एक घूमी हुई ट्यूब की तरह दिखता है जिसके एक तरफ हेड होता है उसका और एक तरफ उसके बटक्स होते हैं। तो अभी तक वो बिल्कुल भी जो जैसा ह्यूमन बेबी दिखता है वैसा नहीं दिख रहा होता है, उसका लुक काफ़ी प्रिमिटिव होता है। आँख, कान, आईलिड्स और उसका अपर लिप फॉर्म होना स्टार्ट हो गए होते हैं। बेबी का हार्ट और उसका लिवर डेवलप हो जाता है। बेबी के फिंगर्स और उसके टोज डेवलप होने लग जाते हैं, लेकिन अभी वो पूरी तरीके से अलग-अलग नहीं होते हैं जैसे हमारे फिंगर्स होते हैं। बेबी के जेनाइटल्स भी डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन अभी इस स्टेज पे अल्ट्रासाउंड में देख के ऐसा नहीं बताया जा सकता है कि लड़का है कि लड़की है। बेबी का नर्वस सिस्टम, लंग्स, उसके पैनक्रियाज, उसका स्टमक, ये सब काफ़ी हद तक डेवलप हो जाते हैं। बेबी की स्पाइन और उसकी किडनीज डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं। इस समय तक बेबी के हार्ट में सिर्फ दो ही चैम्बर्स होते हैं। आपके बेबी का साइज इस वक्त तक करीब एक इंच का हो जाता है और उसका वजन करीब 28 ग्राम के आसपास होता है। तो ये तो बात हो गई आपके बेबी के बारे में। अब हम आपके बारे में बात कर लेते हैं कि आपके अंदर दूसरे महीने की प्रेगनेंसी में क्या-क्या सिम्टम्स जनरली देखने को मिलते हैं। तो करीब फर्स्ट महीने के एंड तक आपके अंदर थोड़ा जो नोजिया और वॉमिटिंग स्टार्ट हो जाता है। हर किसी को वॉमिटिंग इतनी नहीं होती है, लेकिन थोड़ा बहुत जी मिचलाना तो अक्सर ज़्यादातर महिलाओं में देखा ही जाता है। थोड़ी थकान रहना, थोड़ी वीकनेस रहना, इस टाइप के चेंजेस आपके जो बॉडी के अंदर जो हार्मोनल चेंजेस हो रहे होते हैं उसकी वजह से ये सारे सिम्टम्स आते हैं। तो ये जो मॉर्निंग सिकनेस होती है इसको कहते तो मॉर्निंग सिकनेस है कि सुबह के टाइम पे ज़्यादा होती है, लेकिन कई महिलाओं में पूरे दिन भी ये जो सिकनेस होती है ये बनी रहती है। खाना पकते वक्त बड़ी उबकाई आती है, उसकी स्मेल नहीं टॉलरेट करी जाती है, इस टाइप के सिम्टम्स आपके अंदर आते हैं। दूसरे महीने में भी ये सिम्टम्स काफ़ी प्रोनाउंस्ड होते हैं। और जनरली क्या होता है कि जो पहले तीन महीने होते हैं प्रेगनेंसी के, उसमें ये जो सिम्टम्स होते हैं नोजिया वगैरह के, ये काफ़ी मिलते हैं, लेकिन तीन महीने के बाद ज़्यादातर महिलाओं में ये सिम्टम्स कम हो जाते हैं। तो अभी आपका दूसरा महीना चल रहा है प्रेगनेंसी का, तो आप में मोस्ट प्रोबेबली ये इस टाइप के थोड़े जी मिचलाने वाले और सिकनेस वाले सिम्टम्स तो मिलते ही हैं इस टाइम पे। इसके अलावा एक दूसरा और सिम्टम डेवलप हो सकता है, यानी कि आपको बार-बार यूरिनेट करने की अर्जिंग होने लग जाती है। इसमें कई महिलाओं को ये सिम्टम भी दूसरे महीने में मिलता है। इसके अलावा कई महिलाओं में मूड स्विंग्स होते हैं, और कई चीज़ों की खाने की कई चीज़ें होती हैं जिनके लिए बहुत ज़्यादा मन करता है कि ये खाने को मिल जाए, और कई खाने की चीज़ें ऐसी होती हैं जो पहले तो पसंद होती हैं लेकिन अब बिल्कुल अच्छी नहीं लगती और उनके लिए एवर्जन डेवलप हो जाता है। इसके अलावा कई महिलाओं में कॉन्स्टिपेशन की शिकायत यानी कि कब्ज़ की शिकायत मिलने लगती है। ऐसा जनरली जो प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन होता है उसकी वजह से होता है, क्योंकि वो आपकी डाइजेशन के प्रोसेस को थोड़ा स्लो कर देता है। किसी किसी महिला में सर दर्द होना, थोड़ा चक्कर आना, इस टाइप के सिम्टम्स भी डेवलप हो सकते हैं। आपके ब्रेस्ट्स में भारीपन महसूस हो सकता है, छूने पे दर्द हो सकता है। आपके निपल्स के चारों तरफ का जो एरियोला वाला पोर्शन होता है उसका रंग गहराने लग जाता है, डार्क हो जाता है। थोड़ा आपके वेजाइना में से डिस्चार्ज भी बढ़ सकता है, थोड़ा गाढ़ा हो सकता है। पर अगर ये डिस्चार्ज बैड स्मेलिंग नहीं है और आपको साथ में कोई खुजली या जलन इस टाइप के प्रॉब्लमेटिक सिम्टम्स नहीं हो रहे हैं तो इससे चिंता करने की कोई बात नहीं होती है। इस तरीके का थोड़ा बहुत वेजाइनल डिस्चार्ज बढ़ना प्रेगनेंसी में नॉर्मल होता है। कुछ महिलाओं में, सभी में तो नहीं, लेकिन वेरिकोज वेन्स की शिकायत मिल सकती है, क्योंकि आपकी बॉडी में प्रेगनेंसी के दौरान ब्लड का जो वॉल्यूम होता है वो थोड़ा बढ़ जाता है, तो आपकी वेन्स जो हैं वो नज़र आने लग जाती हैं, थोड़ी फूली हुई या नीले रंग की वेन्स आपको दिखने लग जाती हैं पैरों में। हाथ पैरों में थोड़ी सूजन आ जाती है किसी किसी लेडी में, थकान रहने लग जाती है कई महिलाओं में, और ये जनरली आपकी बॉडी के अंदर प्रेगनेंसी में जो हार्मोनल चेंजेस होते हैं उसकी वजह से होता है, क्योंकि उन हार्मोनल चेंजेस की वजह से आपका जो ब्लड प्रेशर होता है और आपके ब्लड शुगर लेवल्स जो होते हैं वो अफेक्ट हो जाते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि आपको प्रेगनेंसी के दूसरे महीने में क्या ख्याल रखना चाहिए। देखिए, दूसरा महीना चल रहा है प्रेगनेंसी का, तो आपके बच्चे की जो न्यूरल ट्यूब है वो डेवलप हो रही है और उसी से आगे चल के बच्चे का ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड डेवलप होता है। तो इस टाइम पे आपकी बॉडी में फॉलिक एसिड की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि ये बच्चे के न्यूरल ट्यूब के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो इस वक्त आपको आपके डॉक्टर्स जो हैं वो जनरली फॉलिक एसिड के सप्लीमेंट्स प्रिस्क्राइब कर देते हैं, साथ ही विटामिन्स आपको प्रिस्क्राइब करे जाते हैं, तो वो आपको रेगुलरली लेना चाहिए। इसके अलावा आपको प्रॉपर रेस्ट लेना चाहिए, आपको खूब सारा पानी पीना चाहिए ताकि आपकी बॉडी हाइड्रेटेड बनी रहे। फ्रूट्स और वेजिटेबल्स अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करिए, पर इनको लेने से पहले अच्छे से वॉश कर लीजिए ताकि जो भी इसमें पेस्टिसाइड्स वगैरह वो अच्छे से धुल जाएं। और आजकल तो वैसे भी कोविड की वजह से अच्छे से फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को वॉश करना ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। जनरली हम लोग तीन बड़े मील्स लेते हैं, एक ब्रेकफास्ट पे एक हैवी ब्रेकफास्ट ले लेते हैं, पराठे वगैरह खा लेते हैं कई लोग, और फिर लंच थोड़ा हैवी हो जाता है, रोटी सब्जी दाल चावल, और फिर एक डिनर में हम लोग एक हैवी मील लेते हैं। लेकिन प्रेगनेंसी का दूसरा महीना चल रहा है और क्योंकि ज़्यादातर महिलाओं को इसमें नोजिया, वॉमिटिंग और सिकनेस की प्रॉब्लम रहती है, तो ऐसे में अगर आप छोटे-छोटे मील्स लें पूरे दिन दो-दो तीन-तीन घंटे के अंतर पर लेते रहें, तो उससे आपको अपने नोजिया में और सिकनेस में थोड़ा आराम मिलता है। और सुबह जैसे कि बिस्तर से उठने से पहले आप थोड़ा सा कुछ टोस्ट खा लें या बिस्किट ले लें थोड़ी चाय के साथ, तो वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। रेस्ट बहुत ज़रूरी है, लेकिन थोड़ी बहुत वॉक करने की हैबिट को ज़रूर बनाए रखें, वो भी आपकी हेल्थ के लिए अच्छा होगा। अगर आप स्मोकिंग करती हैं या फिर अल्कोहल लेती हैं तो बिल्कुल बंद कर दीजिए, आप प्रेग्नेंट हैं और ये बेबी के लिए आपके अच्छा नहीं रहता है। ज़्यादा देर खाली पेट मत रहिए क्योंकि फिर इससे गैस बनेगी और इससे नोजिया भी बढ़ता है, तो इसलिए थोड़े-थोड़े अंतर पे कुछ ना कुछ खाते रहिए थोड़ा-थोड़ा। कॉफ़ी अगर ज़्यादा लेते हैं तो थोड़ी उसकी अमाउंट कम कर दीजिए। अपने डॉक्टर से बिना पूछे कोई भी मेडिसिन, एलोपैथिक मेडिसिन मत लीजिए क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान कई मेडिसिन ऐसी होती हैं जो अदरवाइज़ तो ओवर द काउंटर मिल जाती हैं, जिनके लिए प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत नहीं होती, जैसे कि ब्रूफेन है, लेकिन प्रेगनेंसी में इसको लेना ठीक नहीं रहता है। इसलिए जब भी आपको प्रेगनेंसी में कोई भी मेडिसिन लेनी है या कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है तो पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए और उन्हें ये ज़रूर इन्फॉर्म करिए कि आपको प्रेगनेंसी है, आप प्रेग्नेंट हैं, और तब फिर डॉक्टर जनरली आपको कुछ और मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान थोड़ी अलग मेडिसिन दी जाती हैं। एक और चीज़ का ध्यान रखिए कि भारी सामान कोई भी ना उठाएं, कोई भारी बाल्टी या और भी कोई चीज़ आप ना उठाएं, इसके लिए आप किसी और की अपने घर में हेल्प ले सकती हैं। तो इस तरीके से ये आपकी प्रेगनेंसी का दूसरा महीना होता है। होपफुली आपको ये वीडियो कुछ अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल को सपोर्ट करने का एक और तरीका है, आप वो ब्लू बटन प्रेस करके चैनल के मेंबर बन सकते हैं। गोल्ड मेंबरशिप ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, खाली फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ उसका चार्ज होता है। तो आप अगर चाहें तो इस तरीके से भी मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।